कि नवश्कार दोस्तों आप सभी का श्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल पर दोस्तों आज मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ दोस्तों चलते हैं देना करते हैं आगे बढ़ते हैं लेकर उससे पहले आपको याद दिलात हैं जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि हमसे प्लीज निवेदन है कि वह मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक करें जो दोबी में अंगला नया बीडियो डालूंगा उसका नोटिफिरेशन आप तक आसानी से पहुंच रहे तो चलिए दोस्तों देना करते हों चलते हैं डायट कॉश्टन ओपर दोस्तों पहला को से लिए हैं एक खास कोड़ भासा में लिखा लिखा हुआ है सब कुछ जिसमें जिससे है कि न्यू बैंकिंग सिस्टम को कोड़ दिया हुआ है स्टी एस एस टी पी एन ए लिखा जाता है और ऑफिसेस इन उनिफर्म का कोड़ है ओ ओ और एम यू एटी और न्यू बैंक न्यू बैंक आफिसेस का कोड़ है ओ और बीके एन ए और सिस्टम इन बैंक का कोड है ओ नहीं बीके एटी और एस अब इस यह हैं पूरी कोट महांसा आपके सामने लिखी हुई है और यहां पर प्रेशन पांच प्रेशन दिये जाते हैं इसके रिलेटिव जो कि पांच नमरों के आते हैं यह कॉशन हर बैंक की एक्जाम में आते हैं और बैंक में आई बी पी इस टाइप की कॉशन नहीं पूछे जाते हैं तो चलते दोस्तों चलते हैं प्रेशन पर किस टाइप की कॉशन आते हैं यहां पर पहला प्रेशन लिया हुआ है कोट जो की बीके है किसके लिए लिखा जाता है जान दोस्तों आप देखें बीके किसके लिए लिखा जाता है तो सबसे पहले आप यहां देखेंगे बी के यहां पर जे दिया हुआ है और बी के यहां पर दिया है तो आप देखेंगे कि यहां पर भी तीन अक्षर है न्यू बैंक ऑफिसर्स हो रहे हैं यहां पर भी तीन अक्षर है तो देखेंगे कि आप सबसे यहां पर मैच बी की कर है तो इन तीनों में मैच कौन का रहा दोस्तों यहां पर बैंक मैच कर रहा है और जे अलग अलग दिये हुए ऑफिसर्स न्यू सिस्टम और इन तो दोस्तों यहां पर आप बी के लिए लिए लिख सकते हैं डारेक्ट बैंक यहां पर बैंक लिख सकते हैं बी के लिए तो आप इसको असे इस तरीके सिर्प आप सव GNI कर सकते हैं तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसको को्ट अंगला kleinen है कुट एसएस के लिए लेखा जाता लिए जिए दोस्त टो किसके लिए लिखा जाता लिएuden स सिस्टम के लिए है सेश टीपी और एण ए तो देखिए कि एसेश और किसम लाइन में है तो दोष दोस्तों सेस दें और एस यहां पर रहे हैं तो और यहां पर न्यू बैंकिंग सिस्टम को मेंच करेंगे कोई अक्सल दोबार रिपीट हो रहा है तो समय नीची ओर्लान में है शिस्टम है यहां पर सुड़ार एक सिस्टम के लिए ऐसेस कोट हो रहा तो आप लिख देगे ऐसस बराबर सिस्टम ए-स लिच उल्डेकर आप सिस्टम लिख सकते हैं एसस के लिए यहां पर system हो जाएगा फिर last में बच्चा दुस्तों क्या Emu के लिए क्या होगा आप देखेंगे Emu only a की बार दिया हुआ है यहां और कहीं पर Emu नहीं देख रहा है तो Emu के लिए offices in uniform में से कोई को चाटना है तो आप सबसे पहले कैसे चाटेंग इसके लिए देखेंगे की औरक ही दिखेंगे कALK देख रहा तो आप यहां पर देख रहा है तो तो यहां इसके बात इन और उनिफॉर्म बचा थे दो रहां तो इनarbeit कट हर तो रहे एद लिया बचने के वा सब ब्रका और ऐसे के लिए आजाएगा सिस्टम तो आप इस टाइप के वह से इस तरफ से आसानी से कर सकते हैं क्योंकि आप मैश करने पड़ते हैं और दोस्तों चलते हैं फिर अंगले कोश्टन पर अंगला कोश्टन क्या है दी गई कोट वहां सामें न्यू ऑफिसर्स के लिए क्या को तो देखे इन यूव के लिए ब्रीक लिए ग्रम के लिए एसे स्टीपी और यून complac dość की लिए ना सिन तीन में से दिन्यू के लिए चाट complaint ゃे कौन सा है दूस्तों देखेंगे ईल आप लिए ऊइए और यहां इस दीला हुआ है दो दोलानला में में मिसिजा और दोनों यह हब डारेक्ट यहां पर लग सकते हैं न्यू के लिए कोठ हो रहा है है यहां पर ज़स्टों आपकित आपपिसर्स को आप सदोत को पहले भी देख लिए था देख लिए तो आफीत सब्सें में चुर्ठ यहां पर interact & walk वर वोग्यार हो रहा है दोस्तों officers के लिए हो जाएगा OR और new के लिए हो जाएगा NA और officers के लिए हो जाएगा OR यह है code हो रहा है इनका used तो चलते हैं दोस्तों चलते अंगले question पर अंगला question क्या बोल रहा है अंगले question भी इसी type का है और आप इसको आसाने से solve कर सकते हैं दोस्तों इस टाइब के कोश्च्ट परिक्षा में बहुत जादा पूछ जाने लगे हैं पहले से पहले तो नौर्माली कोश्ट पूछ जाते हैं लेकिन अब कोडिंग डिकोडिंग का ख्रेस भी बढ़ता जा रहा है तो आप इसमें टप से टप कोश्चन कोडिंग डिकोडिंग के भी पूछे जाते जाने लगे हैं चलते हैं दोस्तों आँगे बढ़ते हैं अंगले कोश्चन पर अंगला कोश्चन है आपका दी गई कोड भासामें बैंक ऑफीसर्स इन यूनिफर्म के लिए क्या लिखा जाता है? अब यहाँ पर देखिे बैंक ऑफीसर्स इन और यूनिफर्म के लिए क्या कोड है तो आप इनको दोनों को यूज्ट करके देएंगे किया कुण सा कोड हो रहा है तो आप सबसे पहले यहां पर देखेंगे कि BANK और O бесes in in YOU यूनिफॉर्म किस किस लान में दिआ हुआ है तो देखेंगे सबसे पहले देखें बैंक, बैंक यहां पर देख रहा है, यहां पर भी है बैंक और फिर उसके बाद कहां देख रहा है और बैंक दूसरी इलान में बैंक देख रहा है, तो यहां पर इनको मेंच करेंगे, और इनको मेंच करें, बैंक के लिए BK हो रहा है, यहां पर भी BK हो रहा ह गेंगी कि बैंक के लिए यूजड हो रहा है बी के फिर उसके बाद देखेंगे कौन सा क्या हो चाहिए फिर ऑफिसर्स के लिए चाहिए तो दोस्तों ऑफिसर्स के लिए आप पहले भी निकाल चुके हैं कि ऑफिसर्स के लिए कौन सा कोट यूजड हो रहा है तो ऑफिसर्स क इन, इन के लिए क्या को रहा है तो पहले भी आपने निकाल चुके हैं तो आप आसाई से इन कॉßन को स्वाल कर सकते हैं इन के लिए आप यूजड हो रहा था A T, A T हो रहा था इन के लिए excel A T फिल लास्ट में बचा uniform आप uniform का court भी आप पहले निकाल चुके हैं दोस्तों uniform यहाँ पर है और कहीं नहीं है तो uniform का court आप पहले सबसे पहले question में निकाला था uniform का court M U आया था दोस्तों देखते हैं bank officers in uniform का court क्या court होगा तो आप देख सकते हैं इसका court B K O R A T और M U होगा आप direct भी लिख सकते हैं इसका court J होगा और यहाँ पर इसका J वाला हो जाएगा और officers का हो जाएगा O R और इनका हो जाएगा A T और M U का हो जाएगा uniform तो दोस्तों आप यह सुनू से यह आप एक page पर करेंगे तो आप बहुत जल्दी से जल्दी इसको swalve कर सकते हैं आसाने से एक या दो मिनिट में आप swalve कर सकते हैं और आप पांच नम्मार आसानी से परिक्षा में ला सकते हैं तो चलिए दोस्तों अंगले question पर चलते हैं पांच मा questions है इन के लिए code क्या होगा देखें दोस्तों यहाँ पर उनली इनके लिए code क्या होता है तो आप पहले भी निकाल चुके हैं कि इनके लिए code क्या होगा तो आप डायक्स का answer लगा सकते हैं कोई swalve करने की आवस्शकता नहीं होगी आप यदि पहले कोशन आप अच्छे से कर सकते कर लिया है तो आप पहले भी लिख चुके हैं कॉफी बेंसे करेंगे तो आप आसानी से लिख सकते हैं आप एक चीज एक एक कोट लिख सकते हैं और एक बार दी आप सब के कोट लिख लिए तो आप आसानी से आपको टिक करता चाहना है और हर आएसे कोई कोई कॉशन गलत होने की 99% सही ही होगा एक परसेंट की भी गुंजायस नहीं होगी कोशन को गलत होने में तो आप देंगे इनके लिए पहले भी निकाल चुके हैं कि इनके लिए क्या कोट आएगा तो इन यहाँ पर भी है और इन यहाँ पर तो इनके लिए आ रहा था 80 तो आप डायेक्ट बिना सॉल्व करें टिक कर सकते हैं कि इनके लिए 80 यूजड हो रहा है दोस्तों सबसे पहले तो आप इनकाल के देख लें किस क्यान से सॉल्व किया जाते हैं आप इसको वीडियो को द्वार भी देख सकते हैं तांकि इस टाइब की कोस्टन आपको आसानी से बन शकें तो दोस्तों आपको यह वीडियो कैसे लगा प्लीज कमेंट वाक्स में आप जरूर बताएं यदि पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक ऐस ही बीडियो का दोस्तों तब तक्या दोस्तों भाय